तो एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का Spark Study Point में। आपके लेके आए हैं Set A का 1 से 70 तक फुल ऑब्जेक्टिव का आंसर की। तो इस वीडियो के अंत तक बने रहें और मैं आपको 15 से 20 मिनट में पूरा बता दूंगा 1 से 70 तक आंसर की। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। पर उससे पहले यदि आपने सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर दो, लाइक कर दें, और यदि आप किसी अन्य सेट से हैं तो हमें अपने नंबर पर व्हाट्सएप आप कर सकते हैं, PDF बना के अपने सेट का, हम जल्द से जल्द उसका आंसर की आपको प्रोवाइड कर देंगे। तो चलिए पहले प्रश्न हम लोग शुरू करते हैं। Azolla form symbiotic relationship with, तो एजोला जो है वो आपका सिम्बियोटिक रिलेशनशिप फॉर्म करता है, वो आपका होता है, इसका सही आंसर होगा ए बी एनाबीना, ठीक है, यानी कि इसका 1 का आपका सही आंसर होगा बी। अगले प्रश्न और दोस्तों हम लोग बढ़ते हैं। टैपलेट सेल्स शो, तो टैपलेट सेल क्या शो करता है? तो टैपलेट सेल आपका शो करता है वो है आपका एंडोमाइटोसिस एंड पॉलोपॉइडी, ठीक है, यानी कि डी। अगले प्रश्न दोस्तों हम लोग बढ़ते हैं। What is form from megaspore mother cell, तो मेगास्पोर मदर सेल से क्या फॉर्म होता है? तो 3 का आपका सही आंसर होगा वो आपका होगा सी, मेगास्पोर, यानी कि सी। अगले प्रश्न की ओर दोस्तों हम लोग बढ़ते हैं। The oestrus cycle processed by female animal is monkey, human, both A B and या डी। तो इसका सही आंसर जो दोस्तों होगा वो आपका होगा डी, यानी कि काउ। अगले प्रश्न की ओर दोस्तों हम लोग बढ़ते हैं। मानव शुक्राणुओं के एक्रोसोम का निर्माण होता है। Acrosome of human sperm is formed by nucleus, lysosome, Golgi body या एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। तो बहुत लोग इसमें गलत कर देंगे, लेकिन इसका सही आंसर जो होगा वो आपका होगा गोल्जी बॉडी, यानी कि सी। आप में से कितने लोगों ने गोल्जी बॉडी मारा है वो कमेंट करके हमें जरूर बताएं। अगले प्रश्न दोस्तों हम लोग बढ़ते हैं। मनुष्य में अपरा का निर्माण होता है, मतलब कि the placenta in humans is formed by, तो प्लासेंटा ह्यूमंस में जो होता है वो आपका फॉर्म होता है कोरियन, यानी कि सी से। तो 6 नंबर का आपका सही आंसर हो जाएगा आपका सी। अगले प्रश्न को दोस्तों हम लोग बढ़ते हैं, तब तक आप लाइक सब्सक्राइब शेयर कर देना दोस्तों। In angiospermic plant male gamete is formed by the division of, तो इसका सही आंसर होगा 7 का, वो आपका होगा जनरेटिव सेल्स, यानी कि सी, जनन कोशिका, सी। 7 का दोस्तों नोट कर लें सी। 8, When carpel is attached together with gynoecium, it is called Apocarpous, Sinocarpous, monocarpellary, multicarpellary. तो 8 का जो आपका सही आंसर होगा वो आपका होगा बी। दोस्तों कमेंट करके हमें बताते हैं, जल्द से जल्द कमेंट करते हैं कि आपका कितना अब तक सही हो रहा है। साइनोकैप्रियोस 8 का बी। मैं आपको बता दूं ये हम आपको करा रहे हैं वो है आपका Set A. अगले प्रश्न दोस्तों हम लोग बढ़ते हैं। मनुष्य में दाद की बीमारी होती है, in humans ring worm disease is caused by, तो 9 नंबर का आपका सही आंसर होगा वो आपका होगा बी, फंगी। अगले प्रश्न दोस्तों हम लोग बढ़ते हैं। 10 नंबर के दोस्तों हम लोग बढ़ते हैं। एड्स विषाणु का आनुवंशिक पदार्थ है, Genetic material of AIDS virus is single standard DNA, single standard RNA, double standard RNA या डी डबल स्टैंडर्ड RNA। तो इसका सही आंसर जो होगा 10 का वो आपका होगा बी, सिंगल स्टैंडर्ड RNA, यानी एक कुंडलानी RNA। 10 का आंसर होगा बी। अगले प्रश्न दोस्तों हम लोग बढ़ते हैं। निम्न में से कौन सा नाइट्रोजन स्थिरीकरण करता है? Ribosome, which of the following does nitrogen fixation? Ribosome, Pseudomonas, both A and B या यीस्ट। तो 11 का जो आपका सही आंसर होगा वो आपका होगा राइबोसोबियम, ठीक है, यानी कि ए। 11 का सही आंसर होगा दोस्तों ए। अगले प्रश्न दोस्तों हम लोग बढ़ते हैं 12। Frankia is bio fertilizer, antibiotic, group of bacteria या बोथ बी एंड सी। तो 12 का जो दोस्तों आपका सही आंसर होगा वो आपका होगा बायो फर्टिलाइजर, यानी कि जैविक उर्वरक, ठीक है। अगले प्रश्न दोस्तों हम लोग बढ़ते हैं 13। तथा अगर लाइक सब्सक्राइब शेयर कर दो दोस्तों, हम आपके लिए मेहनत करें तो आपका भी कुछ फर्ज बनता है। An example of xerophytic adaptation is, तो एग्जाम्पल बताना है आपको जेरियो मरुस्थली अनुकूलन का उदाहरण है। तो 13 का जो आपका सही आंसर होगा वो आपका होगा ऑप्यूटिया, यानी कि बी। अगले प्रश्न दोस्तों हम लोग बढ़ते हैं। लिथोस्फीयर is, lithosphere क्या है? Lifeless, naked rocky region, both A and B या एल्गल। तो इसका 14 का जो आपका सही आंसर होगा वो आपका होगा lifeless and naked rocky region, यानी कि C, both A and B। तो 14 का नोट करें दोस्तों, सी आंसर होगा 14 का। अगले प्रश्न दोस्तों हम लोग बढ़ते हैं। मनुष्य मात्रात्मक लक्षण का उदाहरण है, example of quantitative trait in human is, तो हेयर कलर, स्किन कलर और ये जो आपका कलर ऑफ आई है वो दूसरे कैटेगरी में लाई करते हैं, इसको याद ध्यान नहीं आ रहा। इसका सही आंसर होगा आपका सी, शेप ऑफ नोज, नाक का जो है वो आपका ये क्वांटिटेटिव ट्रेट इन ह्यूमन है, ठीक है। अगले प्रश्न को दोस्तों हम लोग बढ़ते हैं 16, different form of gene are called, तो different form of gene are called, यानी इसका सही आंसर होगा बी, एलीली, यानी कि बी। अगले प्रश्न को दोस्तों हम लोग बढ़ते हैं 17, रेशम के धागे से कौन सा प्रोटीन में कौन सा प्रोटीन होता है? Which type of protein is found in silk thread? तो सिल्क थ्रेड में जो दोस्तों होता है वो आपका होता है फिब्रियन, यानी कि ए। 17 का नोट कर लें, इसका सही आंसर होगा आपका ए। अब तक आपका दोस्तों कितना सही हुआ है वो हमें कमेंट करके जरूर बताएं, और कैसा गया आपका सब्जेक्टिव वो भी हमें कमेंट करके बताएं दोस्तों। 18, Shakti Ratan and Protina are lysine rich varieties of rice, maize, wheat, cotton. तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों सी, यानी कि गेहूं, वीट। 18 का नोट कर लें दोस्तों, सी होगा आपका सही आंसर, यानी कि गेहूं। अगले प्रश्न दोस्तों बढ़ते हैं, पेनिसिलियम प्रोड्यूसेस, तो पेनिसिलियम उत्पादित करता है। तो 19 का जो आपका सही आंसर होगा वो आपका होगा ए एंड सी, यानी कि माइटोस्पोर्स और मियोस्पोर्स। दोस्तों इसमें हमें कंफ्यूजन है दोनों, क्योंकि आंसर होना चाहिए हमारे हिसाब से इसका ज़्यादा सही आंसर होना चाहिए D, both A and C. आपने क्या किया है 19 नंबर का वो हमें कमेंट करके बताएं, और इसे हम दोस्तों कंफ्यूजन में रखते हैं, हमारी टीम को कुछ इसमें परेशानी आ रही है क्योंकि इसका दोनों आंसर होना चाहिए, यानी कि D, both A and C हमारे हिसाब से होना चाहिए। आपने क्या कमेंट किया है, आपने क्या टिक किया है वो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। फर्टिलाइजेशन is internal in, तो 20 का जो आपका सही आंसर होगा वो होगा शार्क्स, यानी कि शार्क्स में, यानी कि बी। 20 का सही आंसर होगा आपका बी। अगले प्रश्न पर दोस्तों हम लोग बढ़ते हैं। Main source of variation is, तो वेरिएशन का जो मुख्य स्रोत क्या होता है? Mitosis division, mutation, meiosis division या फर्टिलाइजेशन। तो 21 का आपका सही आंसर होगा वो आपका होगा बी, म्यूटेशन, यानी कि उत्परिवर्तन, ठीक है, यानी कि बी। अगले प्रश्न दोस्तों हम लोग बढ़ते हैं 22, emasculation is related to mass selection, colonial selection, hybridization, pure line. तो 22 का जो सही आंसर होगा वो आपका होगा डी, प्योर लाइन। तो अगले प्रश्न दोस्तों हम लोग बढ़ते हैं, तो लाइक सब्सक्राइब और शेयर जरूर कर दें। अगले प्रश्न दोस्तों हम लोग बढ़ते हैं, mimicry is useful for, तो मिमिक्री की उपयोगिता है। 23 का जो आपका सही आंसर होगा वो आपका होगा प्रोटेक्शन, संरक्षण के लिए, यानी कि ए। 23 का नोट कर ले ए। कव कमूल एक सहजीवी संघ है। Mycorrhiza is a symbiotic association between algae and roots of plant, fungi and roots of plants, algae and fungi, bacteria and viruses. तो 24 का जो आपका सही आंसर होगा वो होगा fungi and roots of plant, कवक तथा पौधों की जोड़ी के बीच। या 25 नंबर पे दोस्तों हम लोग मूव करते हैं, तब तक लाइक कर दे चैनल को। Mutualism occurs between equal and human, butterfly and flower, zoo chlorella and hydra, hermit crab and sea anemone. तो 25 का जो आपका सही आंसर होगा वो आपका होगा इक्वल एंड ह्यूमन, यानी कि ए। 25 का ए होगा आपका सही आंसर। 26, अम्लीय वर्षा का पीएच नीचे होता है। बहुत ही आसान क्वेश्चन दोस्तों, हमने कई वीडियो में इसका आपका कराया है सोल्यूशन। 5.6 के नीचे। 26 का आपका सही आंसर होगा ए, 5.6, pH of acid is below 5.6। अगले प्रश्न दोस्तों हम बढ़ते हैं 27, photochemical smog consist of, तो फोटो केमिकल स्मॉग क्या कंसिस्ट करता है? तो फोटोकेमिकल स्मॉग जो है वो आपका SO2, PAN and smoke contain करता है, यानी कि ए। 27 का ए आपका सही आंसर होगा। 28 के हम लोग और बढ़ते हैं दोस्तों, तो 28 का आपका सही आंसर कैप्टिशियन माफ कीजिएगा कुछ गड़बड़ी आ गई थी। Capacitation is a natural process occurs in, तो 28 का जो आपका सही आंसर होगा वो आपका होगा ए, एपिडाइडमिस, यानी कि ए। अगले प्रश्न दोस्तों हम लोग बढ़ते हैं 29, which of the following implants in the lining of uterus. तो इसका 29 का जो आपका सही आंसर होगा वो आपका होगा ब्लास्टोसाइट्स, यानी कि डी, 29 का डी। अगले प्रश्न में दोस्तों हम लोग बढ़ते हैं, human embryo is protected in, मानव भ्रूण संरक्षित होता है allantois, amniotic cavity, pleural cavity या पेरिटोनियल कैविटी। तो 30 का जो आपका सही आंसर होगा वो होगा दोस्तों एमिनोटिक कैविटी, यानी एमिनोटिक गुहा में। अगले प्रश्न पर दोस्तों हम लोग बढ़ते हैं 31, मनुष्य के विकास की आयु किसके द्वारा मापी जाती है? Age evolution of man is measured by UV radiation, carbon dating, chemical reaction, radioactive dating. तो 31 का जो आपका सही आंसर होगा वो आपका होगा यूवी रेडिएशन। अगले प्रश्न पर दोस्तों हम लोग बढ़ते हैं, तब तक लाइक कर दे दोस्तों चैनल को, सब्सक्राइब जरूर कर दोस्तों क्योंकि फ्री है, क्या आपका यार है सब्सक्राइब करने में यार। 32 डायनासोर्स are, तो dinosaurs are living reptiles, extinct reptiles, primitive reptiles या एक्सटिंक्ट एम्फीबियंस। तो 32 का जो आपका सही आंसर होगा वो होगा एक्सटिंक्ट रेप्टाइल्स। बहुत ही आसान क्वेश्चन, विलुप्त सरीसृप। 33 की ओर हम लोग दोस्तों बढ़ते हैं। Cenozoic era is age of mammals and modern flora, age of amphibians and lipods, age of mammals and reptiles, age of reptiles and gymnosperms. तो 33 का जो आपका सही आंसर होगा वो आपका होगा A, age of mammals and modern flora. 34 RNA से जो डीएनए बनता है उसे कहते हैं, DNA form from RNA is called. तो 34 का जो आपका सही आंसर होगा वो आपका होगा सी डीएनए, यानी कि डी। अगले प्रश्न पर दोस्तों हम लोग बढ़ते हैं 35, हाफ ऑब्जेक्टिव पे हम लोग दोस्तों पहुंच चुके हैं और आपने अब तक सब्सक्राइब और लाइक नहीं किया तो जरूर कर दे दोस्तों, मेहनत लगती है, गला सूखता है दोस्तों ऐसे वीडियो बनाने में लगातार, तो आप सब्सक्राइब और लाइक जरूर कर सकते हैं वीडियो, इतना तो आपका बनता है, फर्ज बनता है दोस्तों। 35 enzyme required for polymerase chain reaction is, तो 35 का जो आपका सही आंसर होगा वो आपका होगा डी, TAQ polymerase, यानी कि टैग पॉलीमरेज, यानी कि डी। 35 का सही आंसर आपका होगा डी। न्यूक्लिक अम्ल किसे एंजाइम द्वारा खंडित होता है? Nucleic acid is fragmented by which enzyme? Polymerases, nucleases, protease या लिगेसेस। तो 36 का जो आपका सही आंसर होगा वो आपका होगा बी, यानी कि न्यूक्लियसेस, यानी कि बी। अगले प्रश्न दोस्तों हम लोग बताते हैं 37, मनुष्य के हाथ चमगादड़ के पंख तथा हवेल के फ्लिपर अभिव्यक्त करते हैं। Human hand wing of bat and flipper of whale represent. तो 37 का जो आपका सही आंसर होगा वो आपका होगा डी, यानी कि Homologous organ. 37 का आपका सही आंसर होगा वो आपका होगा डी, होमोलोगस ऑर्गन्स। अगले प्रश्न दोस्तों हम लोग बढ़ते हैं 38, during PCR technique the pairing primers to assess DNA segment is isolation and annealing, denaturation या पॉलीमराइजेशन। तो 38 का जो आपका सही आंसर होगा वो आपका होगा बी, यानी कि एनीलिंग, यानी कि बी। अगले प्रश्न को दोस्तों हम लोग बढ़ते हैं, which of the following is not a tool of RDT। तो निम्नलिखित में से कौन RDT का साधन नहीं है? वेक्टर, इंट्रॉन्स, रिस्ट्रिक्शन एंजाइम या पॉलीमरेज एंजाइम। तो 39 का जो आपका सही आंसर होगा वो आपका होगा इंट्रॉन्स, यानी कि बी। अगले प्रश्न दोस्तों हम लोग बढ़ते हैं, 40वां क्वेश्चन है ये आपका। 40 नंबर क्वेश्चन पे दोस्तों, enzyme TAQ polymerase is obtained from. तो 40 का जो दोस्तों आपका सही आंसर होगा वो आपका होगा D, both A and C, Thermus aquaticus और ट्राइकोंड्रेमा एक्वेटिक, यानी कि ए और सी दोनों। तो जो भी डी मार्क किया है बिल्कुल सही है दोस्तों। अब तक आपका कितना सही हुआ यार कमेंट करते रहो यार, प्रीमियर चल रहा है, कमेंट करो उसमें कि आपका कितना सही हुआ है। और दोस्तों कमेंट करके बताते रहो कि आपने कौन कौन सा आंसर मारा है। हो सकता है हमारा किसी पे कन्फ्यूजन हो तो हम आपको ज़रूर उसका सोल्यूशन आगे देंगे, या फिर आपको किसी में कन्फ्यूजन हो तो हम आपको चेक करके एक बार फिर से ज़रूर बताएंगे, वो आप कमेंट करके हमें बताते रहो। World Health Day is celebrated on every year on, ये तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हर बार पूछा जाता है। तो 41 का जो आपका सही आंसर होगा वो आपका होगा बी, 7 अप्रैल, 7 अप्रैल को। 42, amniocentesis involves the analysis of, तो 42 का जो आपका सही आंसर होगा वो आपका होगा एमनियोटिक फ्लूइड, यानी कि सी, एमनियोटिक फ्लूइड, एमनियोटिक द्रव का, यानी कि सी। 43, कॉपर टी का कार्य क्या है? What is the function of copper T? Stop zygote formation, stops conception, stops fertilization, checks mutation. तो 43 का जो आपका सही आंसर होगा वो आपका होगा स्टॉप्स फर्टिलाइजेशन, यानी कि सी। अगले प्रश्न दोस्तों हम लोग बढ़ते हैं, genital warts spread by which of the following? Hepatitis A, herpes virus, trichomonas, papilloma virus. तो 44 का जो आपका सही आंसर होगा वो आपका होगा दोस्तों डी, पेपिलोमा वायरस। अगले प्रश्न दोस्तों हम बढ़ते हैं 45, डीएनए पुनर्योगक तकनीक उपयोग करता है। तो DNA recombinant technology, recombinant technology uses cloning vector, restriction and endonuclease and DNA ligase, gel electrophoresis या डी ऑल ऑफ these. तो 45 का जो आपका सही आंसर होगा दोस्तों वो आपका होगा बी, यानी कि restriction of endonuclease and DNA ligase, यानी कि बी। अगले प्रश्न में दोस्तों हम लोग बढ़ते हैं 46, genetically engineered bacteria are being employed for production of. तो 46 का जो आपका सही आंसर होगा वो होगा आपका बी, यानी कि इंसुलिन, बी। अगले प्रश्न दोस्तों हम लोग बढ़ते हैं 47, which vector can clone only a small fragment of DNA, comet, BAC, plasmid या YAC। तो 47 का आपका जो सही आंसर होगा दोस्तों वो आपका होगा यानी कि सी, प्लास्मिड, यानी कि प्लाज्मिड, सॉरी प्लास्मिड नहीं प्लाज्मिड। अगले प्रश्न दोस्तों हम लोग बढ़ते हैं, which of the following restriction enzyme produces blunt ends, Sal 1, Eco RV, HIND3, XHO। तो इसका सही आंसर जो होगा 48 का वो आपका होगा बी, इको RV, यानी कि बी। अगले प्रश्न दोस्तों हम लोग बढ़ते हैं, which of the following is not method of in situ conservation of biodiversity. तो दोस्तों इस क्वेश्चन बनाने से पहले दोस्तों लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दें, इतना मेहनत लगती है, इतना गला सूखता है दोस्तों वीडियो बनाने में, 1 से 70 तक का एक वीडियो में, तो आपका ये फ़र्ज़ बनता है कि आप इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें दोस्तों। और किसी अन्य सेट का भी है तो आप हमें PDF send कर सकते हैं व्हाट्सएप पर, और कोई भी क्वेश्चन में आपको डाउट आए तो कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। तो दोस्तों 49 का जो आपका सही आंसर हम आपको बता दें, 49 का आपका सही आंसर होगा A, botanical garden. Which of the following is not a method of in situ conservation of biodiversity, इसका सही आंसर होगा आपका ए, बोटेनिकल गार्डन। 50 दोस्तों, hoolock gibbon is found in Gir national park थी, जो बहुत ही आसान था दोस्तों, इसका सही आंसर होगा आपका काजीरंगा बर्ड सेंचुरी, यानी कि डी। अगले प्रश्न में दोस्तों हम बढ़ते हैं 51, what is antelope cervicapra, vulnerable species, endangered species, extinct species या क्रिटिकली एंडेंजर्ड स्पीशीज। तो 51 का दोस्तों आपका सही आंसर होगा वो आपका होगा एंडेंजर्ड स्पीशीज, यानी कि बी। अगले प्रश्न को दोस्तों हम लोग बढ़ते हैं, इसका आप मान के चले एंडेंजर्ड स्पीशीज होगा, इसका हम कमेंट करके दोस्तों आपको कंफर्म करके बता देंगे, लेकिन हमने जहाँ तक निकाला है कुछ कंफ्यूजन होगा इसका, वैसे एंडेंजर्ड स्पीशीज होना चाहिए, लेकिन हम आपको कमेंट करके इसका आंसर कमेंट कर देंगे, ठीक है। अगले प्रश्न दोस्तों हम लोग बढ़ते हैं 52, species listed in red data book are all of these, vulnerable, threatened, endangered, ठीक है, यानी कि इसका 52 का आपका सही आंसर होगा डी, ऑल ऑफ these, ठीक है। रेड डेटा बुक में आपका वनरेबल, एंडेंजर्ड, थ्रेटेंड एनिमल्स के बारे में लिखा हुआ है, यानी कि डी। अगले प्रश्न दोस्तों हम बढ़ते हैं, वर्ल्ड कंजर्वेशन डे, इसमें हो सकता है दोस्तों आपको ग्रेस मार्क मिले 53 में, क्योंकि आप इसे सर्च भी करिएगा तो ये आपका 28 जुलाई को आ रहा है, ठीक है। वर्ल्ड कंजर्वेशन डे 28 जुलाई, तो हो सकता है यदि आप इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट किए हैं तो मैं कमेंट करके बताऊं, हो सकता है आपको इसमें ग्रेस मार्क्स मिलेगा, क्योंकि इसका सही आंसर जो है वो आपका 28 जुलाई होना चाहिए, जो कि ऑप्शन में नहीं दिया हुआ है। तो अगले प्रश्न को दोस्तों हम लोग बढ़ते हैं 54, study of interaction of antigen antibodies is called. तो 54 का आपका सही आंसर होगा वो आपका होगा इसका सही आंसर जो होगा दोस्तों वो आपका होगा ए, सेरोलॉजी, यानी कि ए। अगले प्रश्न को दोस्तों हम लोग बढ़ते हैं 55। तब तक दोस्तों आप कमेंट करके बताते रहें हमें कितना आपका सही हुआ है। दोस्तों इतना मेहनत करें तो आपका भी कुछ फर्क होता है, हमें बताएं तभी हमें पता चल पाएगा कि कैसा आपका पेपर गया। और दोस्तों सब्जेक्टिव का भी यदि आप आंसर चाहते हैं तो कमेंट कर दें, और दोस्तों यदि आप अन्य सेट से हैं तो हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं। 55 नंबर दोस्तों हम बढ़ते हैं, लेप्रोसी is cause by, तो लेप्रोसी जो आपका कॉज होता है वो आपका सी माइक्रोबैक्टीरियम, यानी कि माइक्रोबैक्टीरियम द्वारा। अगले प्रश्न दोस्तों हम लोग बढ़ते हैं 56, निम्नलिखित में से कौन सा विषाणु जनित रोग का एक जोड़ी है? Which of the following is a pair of viral disease? तो इसका सही आंसर होगा आपका, रुकिए, AIDS, syphilis, tetanus, measles, rabies, tetanus, typhoid या हुपिंग कफ एंड ट्यूबरकुलोसिस। इसका सही आंसर दोस्तों आपका होगा मीजल्स एंड रेबीज, यानी कि बी। अगले प्रश्न को दोस्तों हम लोग करते हैं 57, Pusa Shubhra is a variety of, तो इसका सही आंसर दोस्तों होगा कॉलीफ्लावर, यानी कि बी। दोस्तों अब तक आपने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करें दोस्तों। अगले प्रश्न में दोस्तों हम लोग बढ़ते हैं, production of plant without fertilization is done by, तो हो सकता है इसमें भी आपको ग्रेस मार्क मिले क्योंकि इसका सही आंसर जो होगा वो आपका होगा वेजिटेटिव प्रोपागेशन ऑफ ग्राफ्टिंग। यहाँ पे ऑप्शन दिया गया हुआ है both A and B, both A and C होना चाहिए था। यदि आप वेजिटेटिव प्रोपागेशन भी मार्क किया है तो आपको हो सकता है कि ग्रेस मार्क bihar board दे। वैसे आप इसमें क्या ऑप्शन मारे हैं वो हमें कमेंट करके बताएं, या आपने अटेम्प्ट नहीं किया तो बहुत अच्छी बात, अटेम्प्ट किए हैं तो दोस्तों हमें कमेंट करके बताएं, हो सकता है आपको ग्रेस मार्क के क्वेश्चन में मिलेगा। तो 59 पे दोस्तों हम लोग बढ़ते हैं। Tritium and aestivum which is hexaploid wheat possesses, तो इसका सही आंसर होगा, इसमें आपको क्रोमोसोम का नंबर बताना था, तो क्रोमोसोम का नंबर आपका होगा 42, यानी कि डी। तो दोस्तों ये जो आपका 58 नंबर है इसका दोस्तों यदि आप सी मारे हैं तो बिल्कुल ही आपको नंबर मिलेगा, और हो सकता है इसमें आपको ग्रेस मार्क मिले क्योंकि कुछ इसमें एरर है। तो दोस्तों चलिए अगले प्रश्न दोस्तों हम लोग बढ़ते हैं। The site of production of ADA in the body is called blood plasma, lymphocyte, osteocytes या एरिथ्रोसाइट्स। तो 60 का बहुत ही आसान सरल क्वेश्चन ये पूछा गया था, यानी कि इसका लिम्फोसाइट्स होगा, production of ADA in the body lymphocytes, ठीक है। अल्फा 1 एंटीऑक्सीडेंट है, 61 का जो आपका सही आंसर होगा वो आपका होगा यूज टू ट्रीट एम्फेशियमा, यानी कि डी, ठीक है। इसका सही आंसर होगा आपका D, alpha 1 is use to treat emphysema, यानी कि डी। अगले प्रश्न दोस्तों बढ़ते हैं 62, Hybridomas are employed for, 62 का आपका सही आंसर बताना है। Production of somatic hybrid, killing of cancer cell, synthesis of antibiotic, synthesis of monoclonal antibodies. तो इसका सही आंसर जो होगा दोस्तों वो आपका होगा 62 का D, synthesis of monoclonal antibodies, यानी कि डी।
अगले प्रश्न दोस्तों हम लोग बढ़ते हैं। Which of the following releases methane, rice field, cattle, termite. तो इसका सही आंसर दोस्तों हमारे हिसाब से ऑल ऑफ these होना चाहिए। कैटल भी प्रोड्यूस करता है, राइस फील्ड से तो दोस्तों बहुत सारा होता है मीथेन प्रोड्यूस, उसका ऑल ऑफ these answer होना चाहिए, ठीक है। अगले प्रश्न दोस्तों हम लोग बढ़ते हैं। Carbon monoxide is major pollutant, बहुत ही हलवा सवाल है दोस्तों, एयर। अगले प्रश्न दोस्तों हम लोग बढ़ते हैं 65, which of the following exhibits biomagnification, DDT, mercury, both A and B, SO2। तो 65 का जो आपका सही आंसर होगा वो आपका होगा DDT, यानी कि ए। जो भी DDT मारे हैं बिल्कुल सही है। दोस्तों मैं कमेंट करके बता दें इस सेशन में कि आपका कितना ऑब्जेक्टिव अब तक सही हुआ है, या फिर किसी ऑब्जेक्टिव में आपको डाउट है तो हमें कमेंट जरूर करें, हम उसका समाधान आपको जरूर देंगे। अगले प्रश्न दोस्तों हम लोग बढ़ते हैं। The most adverse effect of radioactive pollutant is tuberculosis, polio, hepatitis या जीन म्यूटेशन। तो इसका सही आंसर मेरे हिसाब से जीन म्यूटेशन। 66 का जो आपका सही आंसर होगा वो आपका होगा जीन म्यूटेशन, यानी कि डी। अगले प्रश्न को दोस्तों हम लोग बढ़ते हैं। Heroin is mono acetyl morphine, tri acetyl morphine, di acetyl morphine या टेट्रा एसिटाइल मॉर्फिन। तो 67 का जो आपका सही आंसर होगा वो आपको होगा डाई एसिटाइल मॉर्फिन, यानी कि सी। अगले प्रश्न दोस्तों हम लोग बढ़ते हैं 68, both deoxyribosome and ribosome belong to same class of sugar is called. तो 68 का जो आपका सही आंसर होगा वो आपका होगा बी, पेंटोसेस, यानी कि बी। अगले प्रश्न दोस्तों हम लोग बढ़ते हैं। Nucleotide arrangement in DNA can be seen by. तो न्यूक्लियोटाइड अरेंजमेंट डीएनए में किससे देखा जा सकता है? तो 69 का जो आपका सही आंसर होगा वो आपका होगा बी, यानी कि एक्सरे क्रिस्टलोग्राफी, यानी कि बी। अगले प्रश्न दोस्तों हम लोग बढ़ते हैं। तब तक आपने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करें। दोस्तों आखिरी क्वेश्चन है आपका, ये फर्ज बनता है कि हमें सपोर्ट करें, हम इतनी मेहनत करें तो आपका भी कुछ फर्ज बन रहा है। और दोस्तों हम यदि आप वीडियो को लाइक करते हैं तो वही हमारे मेहनत का फल होता है कि हाँ हमने बनाया वीडियो छात्रों के लिए तो हमें भी कुछ बेनिफिट हुआ। दोस्तों ऐसे दोस्तों कोई बेनिफिट है नहीं, क्योंकि बहुत ही कम रेट मिलता है ऐसे वीडियोज़ का। If an isolated piece of DNA is kept at 82 to 90 degrees Celsius, then there is no effect on it. It uncoils, it divides into 1 million pieces, it changes into RNA. तो इसका लास्ट का जो सही आंसर होगा वो आपका होगा D, it changes into RNA। तो इसी के साथ दोस्तों ये सीरीज़ आपकी ख़त्म हो गई, लगभग आपका एग्जाम ख़त्म हो गया हुआ होगा। तो आशा करता हूँ कि आप बहुत अच्छे से अपना बाकी का दिन एंजॉय करेंगे और कुछ क्रिएटिव वर्क भी करेंगे। प्लस आपका बहुत अच्छे से गया होगा बोर्ड और बहुत अच्छे नंबरों से आप पास करेंगे। पास करेंगे तो हमें मिठाई जरूर खिलाएं दोस्तों। तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। और दोस्तों रिजल्ट की देरी बिल्कुल ना करें, क्योंकि रिजल्ट आपका 30 दिन बाद आएगा, गारंटी लिख लीजिए। और अभी से कई सारे चैनल आपको बेवकूफ़ बनाना स्टार्ट कर देंगे कि लो कल ही आ जाएगा रिजल्ट, परसों आ जाएगा, इतना में इतना नंबर, गलत क्वेश्चन ना आया तो नंबर मिल जाएगा। तो उस सब पे ध्यान ना दें, अपना काम करें आराम से, कुछ वीडियो देखें, मजाक हंसी मजाक करें और पढ़ाई पे भी ध्यान दें। तो जय हिंद, वंदे मातरम।